हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। एक वीडियो में एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर है बत्तीस। संख्याएँ जो पूर्ण वर्ग नहीं है यानी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का स्क्वायर रूट कैसे फाइंड करेंगे, आज यही टॉपिक है। जैसे आप देखेंगे अंडर रूट दो, तीन, पाँच, इन सब का वर्गमूल कैसे निकालेंगे। यहाँ पे समझना, जैसे ये संख्याएँ हैं, जैसे मान लो संख्या ले लिया नौ, इसका वर्गमूल आप चुटकियों में कर लेंगे चार, इसका सबका सब लोग जानते हो, आराम से कर लोगे। लेकिन अगर आपको कहें कि वर्गमूल पांच का करके दिखाओ भाई साहब, सात का करो, दो का करो और तीन का करो, तब इसमें भैया खटिया खड़ी होती है, हम्म, दिक्कत आने लगती है। इनका कैसे करेंगे, इनका तो बड़ा आसान है। तो आज मैं आपको जो बताऊंगा यही चीज बताऊंगा। वैसे मैं पिछले इसे जो है कुछ वीडियोज में ये सब कवर किया हूँ, तो आज मैं कुछ नया नंबर्स आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा। जैसे इलेवन, ठीक है, क्या इलेवन, ग्यारह का भाग विधि से वर्गमूल कैसे करते हैं। आ, देखो ऐसे यहाँ पे लिखते हैं नंबर्स जिसका करना होता है वर्गमूल ऐसे, ठीक है। यहाँ पर यह भी ध्यान रखा जाता है कि वर्गमूल हमें दशमलव के कितने अंक तक करना है। जैसे अगर दो का वर्गमूल हम करके बताएं तो लगभग में मुझे जहां तक मालूम है one point four one four होता है, ऐसे कुछ होता है ना। तो दशमलव के तीन अंक पे ही नहीं खत्म हो जाता, इसके आगे भी ये जाता है, ठीक है, कुछ गिनती आती है। लेकिन हम पहले से डिसाइड किए होते हैं कि हम दशमलव के तीन अंक तक ही निकालेंगे, लगभग इतने में पर्याप्त हो जाता है, ठीक है। तो हमें दशमलव के जितने अंक तक निकालना है, यहाँ पर उतने दशमलव बढ़ा के उतने जोड़े बना लेते हैं ऐसे। जैसे हमें अगर दशमलव के दो अंक तक निकालना है तो मैंने दो जोड़े बना लिए, ठीक है। अगर हमें तीन अंक तक निकालना है दशमलव के तो हम ऐसे तीन जोड़े बनाएंगे और फिर तब शुरू करेंगे, जिससे दशमलव के तीन अंक तक आंसर आए, ठीक है। चलो तो दो अंक तक फिलहाल मैं करूंगा, तीन जोड़े बना लिया हूं तो एक और मिटा देता हूं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, वो नंबर देखते हैं, इलेवन है। इलेवन में अब हम कुछ ऐसा करेंगे, कोई ऐसा संख्या बताओ जिसका स्क्वायर करें तो इलेवन के आसपास आ जाए, मतलब इलेवन से ज्यादा ना हो, उसके बराबर या उससे कम रहे। तो देखो चार का स्क्वायर सोलह होगा, ज्यादा हो जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ होगा, ठीक है, परफेक्ट बैठ रहा है। तो यहाँ पर ऐसे लिखना ध्यान रखना, हम्म, ऊपर तीन बार जा रहा है, क्यों तीन ही बार तो गया ना, तो जो यहाँ पे लिखोगे गिनती उसको डबल लिखोगे, ऊपर भी वही लिखोगे क्योंकि ऊपर आंसर इकट्ठा हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे नौ, अब इनको घटा लो भाई साहब, दो आया। यहाँ पर देखो इनको जोड़ना है, बहुत ही सावधानी पूर्वक जोड़ना है मेरे साथी। क्या करना है, जोड़ के छह ऐसे नहीं लिखना, इधर फटा के, इधर एक जगह छोड़ के हमेशा लिखना है ऐसे, ठीक है। तो क्या करोगे आप, एक बार तो मैंने इनका गुणा किया, इनका गुणा करके यहां लिख दिया नौ, अब इनको जोड़ के यहां लिख दिया, अब इनको घटा दिया, ऊपर मैंने तीन लिख दिया, इतना बात खत्म, एक स्टेप हो गया।
अब हम दशमलव के बाद वाला जोड़ा यहाँ उतारेंगे और ऊपर भी एक दशमलव बढ़ाएंगे, क्योंकि मैंने दशमलव के बाद वाला जोड़ा नीचे उतारा है। तरीका यही होता है, बहुत प्यार से समझोगे तो सब समझ में आएगा। अभी दो बार तीन बार वीडियो देखोगे एकदम एक्सपर्ट हो जाओगे। अब देखो क्या करना है, सिक्स का भाग इसमें दो सौ में ले जाना है, लेकिन एफ ए नॉर्मल नहीं ले जाना। अगर इसका भाग भैया एक बार तुम ले जाओगे तो इसको एफ ए लिखोगे, एफ ए इसका मतलब है एक बार, एक बार ले जाने का मतलब है इकसठ, ठीक है। एक बार भाग जाएगा तो कितना आएगा भैया, इकसठ आएगा, ठीक है। अगर यही भाग दो बार जाए तो, अगर दो बार जाएगा तो ऐसे बनेगा ऐसे, तो दो दूना चार, दो छंग बारह, ठीक, दो दूना चार, दो छंग बारह, टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, दो बार भाग ले जाने पे एक सौ चौबीस आ रहा है। समझ रहे हो क्या बन रहा है? यानी हमें छह का भाग बीस में ट्राई करना है। देखो छह का भाग बीस में तीन बार जाता है, जाता है तो छह का भाग बीस में तीन बार जाता है, तो मैं ऐसे तीन बार ट्राई करता हूँ, तीन त्रिका नौ, तीन छंग अठारह, एक सौ नवासी बहुत परफेक्ट बैठ रहा है भाई साहब। तो कितनी बार जाएगा, तीन बार, ठीक है। तो देखो तीन त्रिका नौ, तीन छंग अठारह, इनको घटा लो कितना आएगा, ग्यारह आएगा। इनको जोड़ लो, जोड़ते समय ध्यान रहे थोड़ा इधर जगह छोड़ के लिखना, फटा के मत लिखना। तो तीन तीन छः और ये आपका छः, ठीक है, बात खत्म। ऊपर का एक जोड़ा यहाँ उतार लो, दूसरा जोड़ा आपने उतारा, अब ऊपर दशमलव मत बढ़ाना क्योंकि एक ही बार दशमलव बढ़ाते हैं, ठीक है। तो हम अपना काम चला सकते हैं जीरो उतार के नीचे, क्लियर। अब छः का भाग ट्राई करो, ग्यारह में कितनी बार जाएगा, एक ही बार जाएगा। तो अगर एक बार भाग ले जाओगे तो आपको पता है छः सौ इकसठ आएगा। कितना आएगा भैया, छः सौ इकसठ आएगा, क्योंकि छियासठ में एक बार भाग ले जाने का मतलब ये होता है, क्या ये होता है, एक बार भाग ले जाने का मतलब ये होता है, क्योंकि इनका गुणा होता है ना ऐसे, ठीक है। लेकिन अगर यही भाग हम दो बार ले जाएं तो क्या होगा साथी मेरे, यही भाग अगर तुम दो बार ले जाओ तो छियासठ, और भाग तुम्हें दो बार ले जाना है सो ये एफ ए, तो दो दूना चार, दो छंग बारह, हाफिल एक, दो छंग बारह एक तेरह, तेरह सौ चौबीस। तो दो बार क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है, एक बार जाएगा, फीदा फीदा वन टाइम जाएगा। तो वन टाइम ले जाओ, देखो दो बार ज्यादा हो जा रहा है, तो एक बार में छः छः एक आएगा। इनको जोड़ लो, ये दो और छः और छः, ठीक है, इनको घटा लो। आंसर ऊपर आ चुका है, हमें दो ही बार ले जाना था, इनको चाहे घटाओ या ना घटाओ कोनो मतलब नहीं है। दस में से एक गया नौ, नौ में से छः गया तीन, और दस में से छः गया चार, ये चार तीन नौ आ गया, यही हो गया खत्म। यानी हमें क्या करना था भैया, हमें तीन अंक तक ले जाना था बाबू। देखो मैंने तीन अंक तक कर दिया, तो you can say under root F A ग्यारह, हाँ ग्यारह का क्या हो रहा है यहाँ पर, वर्गमूल हो रहा है, यहाँ पे चाहे तो दो लगा दो, बराबर ये आएगा थ्री पॉइंट थ्री वन। अब देखो ये कितना हद तक सही है, आओ देखते हैं। एक चीज देखो, अगर इसका वर्गमूल देखो तीन है, आप एक चीज देखो नौ, ग्यारह के पहले यहाँ पे समझना, जैसे मैंने लिखा नौ, हाँ दस, दस तो छोड़ दो, चलो ले लो क्या? ग्यारह, ग्यारह से हमें यहाँ पे काम है और सोलह। देखिए ये दोनों क्या हैं, ऐसी पूर्ण वर्ग संख्याएँ हैं जो इसके पहले और इसके ग्यारह के बाद आती है। ग्यारह के पहले पूर्ण वर्ग नौ आती है और ग्यारह के बाद जो पूर्ण वर्ग यानी परफेक्ट स्क्वायर नंबर है वो सोलह आती है, है ना। तो इसका जो वर्गमूल होता है साथी मेरे, एक पूरी पूरी संख्या नौ तीन होती है, इसका क्या होता है चार होता है। तो आपको पता है कि नौ और सोलह के बीच में है ग्यारह, यानी इसका जो आएगा वर्गमूल वो तीन और चार के बीच में आएगा, तीन और चार के बीच में, जो कि परफेक्ट बैठ रहा है, थ्री पॉइंट थ्री बना रहा है। समझ में आया? क्योंकि ये एक पूर्ण वर्ग संख्या है, ये भी एक पूर्ण वर्ग संख्या है, उसके बीच की ये संख्या जिसका मैंने वर्गमूल निकाला, चूँकि इसका एक पूर्ण संख्या वर्गमूल आती है तीन, इसका एक चार आता है, इसके बीच में है जस्ट, तो ये तीन से ज्यादा आना चाहिए और चार से कम आना चाहिए, आया है, ठीक है, बात खत्म, किसी को कोई डाउट नहीं। अगर इसमें तीन अंक तक ले जाना प्यारे तो तीन अंक तक भी ले जा सकते हो, एक जोड़ा और नीचे उतारो घम से और फिर यहाँ फिर ले जाओ, ऐसे करते हैं। समझ में आया तो लाइक करें, नहीं समझ में आया कमेंट करिए, आपको कहाँ क्या नहीं समझ में आया। नीचे स्क्रीन पर हेल्पलाइन नंबर चल रहे हैं, उस पर आप भी आप संपर्क कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे सारे डाउट मैं कमेंट में ही बताता हूँ, नंबर पर संपर्क करोगे कोई डाउट नहीं बताया जाएगा, जिनको पेड क्लास लेना है वही नंबर पर संपर्क करेंगे, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना, आपकी जिम्मेदारी है और आपका परम कर्तव्य है, क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूँ यहाँ पे आपके लिए ना, थोड़ा तो दया करनी चाहिए ना आपको।